हेलो एब्रिवान वेलकम बैक तो आर चैनल आगे बनाने की रासिपी यह बहुत यह अलग तरीकी के समोसे हैं और इसको हम चाय के साल सर्फ करें आप इसे जरू ठ्राइ करें यह देखे कितने क्रिस्पी और कितने डीश्टी हैं अब हम रासिपी स्टार्ट करते हैं सबसे पह का अटा लेंगे और यह हमने लगबग 1 टीस्पून अजवाइन ली है अजवाइन को ऐसे हातों से रगड़ती वे आड़ करें जिसे अजवाइन का फ्लीवर आता है और यह बहुत टीस्टी लगता है अजवाइन चरूर आड़ करें इसे के साथ अब इसमें हम सॉल्ट और ओइल आड़ करेंगे हम इसमें लगबग 3 टीबिर स्पून ओइल आड़ करेंगे और हमने इसमें गर्म ओइल दिया है गर्म ओइल में समुसे या कोई भी चीज आटा बनाने से बहुत क्रिस्पी बनते हैं यह देखे हलका गर्म लें बहुत ज़्यादा गर्म भी ना लें अब इसे हमें हातों के हल्प से अच्छी तरह से मिक्स करना है हातों से मिक्स करने से आटी में पूरे ओयल इजली स्प्रेड हो जाते हैं यह देखे और हातों से ऐसे रगड़ती हुए मिक्स करेंगे हमें इस बैक्शेर का डो बनाना है यह देखे जब हम हातों से इसको बा दी हुए इसको बाइंड करें तोड़े दिर के बाद ये बिल्कुल बाइंड हो जाता है जब ये बाइंड हो जाए तो आप इसको अच्छी तरह से गूत लें गूतने से ये बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है अगर आपको ये टाइट लग रहा है तब आप इसमें हलका सब राइदाना एड करेंगे हम इसमें लगपग हाफ टी स्पूर राइदाना एड करेंगे अच्छी दरह से फ्राइ कर लें मीडियम फ्रेम पे इसी हम तब तक फ्राइब करेंगे जब तक राइब बिल्कुल चरपना ना स्टार्ट हो जाए इसके बाद अब इसमें अध्रक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट आड करेंगे आप इसे टीस के वाडिंग कम या ज्यादा ले सकते हैं एक वर इस पैचुला से इसको मिक्स कर लें मिक्स करने की बाद हम इसे लो फ्लेम पे फ्राइब करना है हाई फ्लेम पे ही जल सकता है इसे बस 10 से 20 सिकंड तक ही फ्रा पौडर करेंगे यह बिल्कुल ऑपिशनल है आप इसे अपने गौडंग कर ये इसी के सांथ ही अभी इसमें हम अम्चुर पाओडर राट करेंगे आप मार्केट का इड़् कर सकती हो या कोई पींचुर बादर जो आप जिसी यह बहुत टीस्टी लगता है मसालों के अब अपने कॉर्डिंग ले सकती हैं अच्छी दर से मिक्स कर लें 10-20 सिकंड तक लो फ्लेम पे फ्राइब करें हाई फ्राइब ना करें और अगर फ्राइब करते समय यह जल रहा है तब आप इसमें हलका सब वाटर आड़ कर सकती हो अब इसमें हम कसूरी धनिया आड़ करें जल्दी हम कसूरी धनिया की रैस्पी भी चैनल पर शेयर करेंगे इसके बाद अब इसमें हम उबले हुए मैश की वे आलू आड़ कर देंगी यह रिखे हमने इसको ऐसा मैश किया है आप चैन तो किसी ग्रेटर से ग्रेट करके भी आड़ कर सकती हो जिसी बिल्कुल उससे बनाएंगे डो निकाले डो को दो पार्ट में ऐसे करें पार्ट में करने के बाद अभी पार्ट में से हम कई पार्ट करेंगे आपका चकला जितना बड़ा है आप उसे उसकी वार्डिंग भी बना सकते हैं यह देखे ऐसे रूल करने के बाद तीन से चार पीसे में इ एसे चकले पर रोल करें या आप इसे चॉपिंग बोल्ड पर भी ऐसे रोल कर सकती हो। रोल करने से यह बिल्कुल सॉफ्ट हो जाते हैं यह देखें। हाथों के हाथ से भी इसको अच्छे तरह से मिक्स करें। और यह तो पतले तो बड़ा पतले बेलने से यह तूट सकता है उठाने मेें। बेलने के बाद इसे एक प्लेट में निकाल ले और ऐसे ही दूसरा बेलने सेम जैसे हमने इसको बेला है और जितना बड़ा बेला है उतना ही बड़ा इसको भी बेले हातों से फ्लैट करें सुखार्टा लगाएं और फिर बेलन की हैल्फ से बेलने अब इसे किसी भी बेलन से भील सकते हुँ जो बीलन आपके पास हो, यह देखे, ऐसा बीलने के बाद अब हम इसके समूझ से बनाएंगे, बीच में स्टफिंग्स रखके और हातों के हाल से फुरी स्टफिंग्स को ऐसे फिला देएं, हमें आलू की एक पतली से लिए ऐसे फिलानी है, बहुत मुटी भी नहीं फैलानी है कि देखे मिए और उंगलियों के हैंसे फैलाने से ये बहुत येजक्रों झायता है पहले स्टफिंग स्टफिंग्स को आड़ करें देखे में और है अवह हमने सारी स्टफिंग्स को ऐसे आड़ कर दिया इसके वपर दूसरी रोटी रखें, रोटी रखने के बाद अच्छी तरह से प्रेस कर लें, अगर ये हलका छोटा लग रहा है तो आप हलका सा खीच लें, बहुत जादा भी ना खीचें, हलका प्रेस करने के बाद एक बार बेलन से बेल दें, बहुत तीजी से ना बेलें, बस एक बार बेलें ता बाद अब चकले को घुमा दे और फिर इस साइड से जैसे हमने इसको कट प्रोड़ कर दें और हलकी सी मोटी पीसस रखैंक यह हम अलग तरीके के समस से बना रहे हैं ह्वाल की सी मोटे पीसस रखैंगे अब हम इसके सम George's से बनाना सबस्ते करें सबसे पहले एक पीस लें और किनारी के साइज जो एक्स्टा पार्ट है उसको हटा दें हटाने के बाद इसको इस तरब से मूड़ें और इसको इस तरब से मूड़ें हम एक और बना के आपको दिखाते हैं कि देखें इसको ऐसे जोड़ें और फिर इसको उल्टा करती हुए इसको ऐसे जोड़ दें ये देखे डिफरेंड स्टाइल के समोसे बन कर तयार है ऐसे ही सारा बना लें और एक कणाई में तेल रखें तेल को मीडियम गर्म करें एक ही करती हुए समोसे आट कर दें एक साथ हम कई सारा फ्राइ कर सकते हैं जब तेल विल्कुल गरम हो जाए, तब आफ फ्लेम को मीडियम या लो कर दें हम इसे high flame पे फ्राइ नहीं करेंगे मीडियम या low flame पे पहले हम इसे low flame पे फ्राइ करेंगे क्रिस्पी हो जाए तब आप इस पैचुला से बलट लें और बीच बीच में पलटते वे गोल्डिंग कलर कहुनी तक फ्राइ करें यह देखिए अब इसका कलर चेंज होने लगा है थोड़ी देर में यह बिल्कुल क्रिस्पी हो जाएंगे और कलर भी बिल्कुल चेंज हो जा जाएं यह देखिए अभी अच्छे दरस से फ्राइ हो गया अब इसे एक टिशू पेपर में रखते जाएं या फिर आप किसी प्लेट में ऐसे रख लें ऐसे किनारों से करते हुए करने से इसमें से जो एक्स्ट्र वाइल हो निकल जाता है तब उसे बहुत ही क्रिस्पी ब साथ सब्किया है चैटनी के लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिंगे और इसके साथ हमने अद्रग इलाइची की चाय सब्की है आप उसे भी ट्राइ करें रस्पी हमने चैनल में दी हुई है यह देखिए रस्पी पसंद आया तो प्लीज लाइक कमेंग आन शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थैंक्स फूर वाचिंग